लो दोस्तो नमस्कार स्री विश्व कर्मा इलेक्टिकल वर्क्स में आपका स्वागत हैं दोस्तो आज हम वांडिंग ये सिलिंग फैंक की वांडिंग है इसे काटने का बिल्कुल आसान तरीका बताएंगे आपको ऑऔर जानी सब्सक्राइब कर देजिये विडियो को लाइक कर दीजिये अच्छा लगे तो आएकक कटके Panch यह देखिए दोस्तों कि यह कटर है तपारिया का है छेंच का है आप छोटे वाले से भी काड़ सकते हैं उससे हाथ थोड़ा दर्द करेगा यह से बहुत आसान इसकर जाता है मैं देखाता हूं आपको यह देखिए ऐसे दो से तीन बार में एक वैल कर जाता है यह हम एक साइड में काटना है इधर साइड में बीच में नहीं बीच में काटनेंगे तो दिक्कत होगा निकाले में एक साइड में काटना है यह हम एक साइड में एक साइड में एक साइड में काटना है अब हम एक नुश प्लायर के मदद से इसे ऐसे सिधा कर लेंगे यह देखिए इसे पुरा सिधा कर लिए अब इधर पीछे से ऐसे निकाल लेंगे और हम इस साइड का निकालना देखिए ऐसे इधर निकालेंगे तो यह पूरा इसमें से निकलेगा नहीं अच्छे से और यह पूरा असानिस निकल लिए क्योंकि इधर के यह खिसा कटा हुगा है पहुता सानिस निकल लिए प्रप्षार स्विए नियुट्ट मैं। चाहिए रभाटार करणी उन्युट्ट रच्टने ही बगए निकल जाता है। मैं इसे अपने सामने करके निकालूंगा बहुत असानी से लिए यह देखिए यह तार जो है इसे हम इनहीं सकाड़ देंगे और इधर पूरा खीच लेंगे पूरा जेली से लिए यह तार जा बहुतुरा घेली से लिए से ले दार ते रिदा से लिए पूरा जेखिए यह त Garlic, brought to 미안 तुरा जाएंगे वाला जेखिए यह तार जो पूरा जो आलब हम इतार ओलिए लिए कि एंगे झालूंर लिए मुलीट से लिए आर व'लाम Anita बीजने करें यह देखे दोस्तों यह हमारा कट गया और यह देखी एक पत्ती जो है यह तो इसे मैं निकाल रहा था तो यहां पर ऐसे लग गया इसी वज़ा से थोड़ा जो है यह उभर गया इसे कोई दिक्कत नहीं है बाकी देखिए उमारा बिलकुल आसानी से और बिलकुल सफाई से कोईल कट गया है अब इसे दोस्तों भष्णा जो है इसे भष्णा आम अगली वीडियो मताएंगे इसमें कितने नमर कातार लगेगा कितना टर्न रहेगा और इसे कैसे बरतने हम अगली वीडियो मताएंगा अगर कटिंग का ये तरीका आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्स्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए धन्यवाल